नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको लखनऊ सुपर जायंट्स और चेन्नई सुपर किंग के बीच खेला गया आज का रोमांचक मुकाबला पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आईपीएल 2023 में पैंतालीसवां मुकाबला चेन्नई सुपर किंग और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच खेला गया, जिसमें चेन्नई के कप्तान एम एस धोनी ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया। बल्लेबाजी करने उतरी लखनऊ सुपर जायंट्स की शुरुआत बेहद ही खराब रही। ओपनिंग करने आए केली मायर और मनन वोहरा टीम को एक अच्छी शुरुआत नहीं दिला पाए और चौथी ओवर में मोइन अली की गेंद पर केली मायर ऋतुराज गायकवाड़ को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। मायर ने इस मैच में सत्रह गेंदों का सामना किया, जिसमें महज चौदह रन बनाए। मायर के आउट होने के बाद करण शर्मा बल्लेबाजी करने आए, लेकिन एक तरफ मनन वोहरा शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन पावर प्ले के अंतिम ओवर में एम तीक्षणा की गेंद पर मदन मोहरा भी क्लीन बोल्ड होकर पवेलियन लौट गए। मदन मोहरा इस मैच में ग्यारह गेंदों पर दस रन बनाए, जिसमें एक चौका शामिल था। मनन मोहरा के आउट होने के बाद कुणाल पांड्या बल्लेबाजी करने आए, लेकिन कुणाल पांड्या अपनी पहली ही गेंद पर अजिंक्य रहाणे को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। कुणाल इस मैच में खाता तक नहीं खोल पाए। कुणाल के आउट होने के बाद मार्कस स्टोनिस बल्लेबाजी करने आए। मार्कस स्टोनिस भी अगले ओवर में रविंद्र जडेजा की गेंद पर क्लीन बॉल होकर पवेलियन लौट गए। पावर प्ले में ही लखनऊ ने अपने महत्वपूर्ण चार विकेट गंवा दिए थे। स्टोनिस के आउट होने के बाद निकोलस पूरन बल्लेबाजी करने आए। निकोलस पूरन और कर्ण शर्मा ने लखनऊ को संभालने की कोशिश की, लेकिन वो भी इस कोशिश में असफल रहे और दसवीं ओवर में गेंदबाजी करने आए मोइन अली ने कर्ण शर्मा को भी कॉटन बॉल आउट करके पवेलियन भेज दिया। कर्ण शर्मा इस मैच में 16 गेंदों पर महज नौ रन बनाए। कर्ण शर्मा के आउट होने के बाद आयुष बडोनी बल्लेबाजी करने आए। आयुष बडोनी और निकोलस पूरन ने टीम को संभाला और अर्धशतकीय साझेदारी की। दोनों ने 17 ओवर तक बल्लेबाजी की और टीम का स्कोर 100 रन के पार पहुंचाया। अठारहवें ओवर में गेंदबाजी करने आए Mathisha Pathirana ने निकोलस पूरन को मोइन अली के हाथों कैच आउट कराकर निकोलस पूरन को पवेलियन भेजा। पूरन ने इस मैच में इकतीस गेंदों का सामना किया, जिसमें महज बीस रन बनाए। पूरन के आउट होने के बाद कृष्णप्पा गौतम बल्लेबाजी करने आए, लेकिन एक तरफ से आयुष बडोनी शानदार अर्धशतक लगा चुके थे। बडोनी ने इस मैच में तैंतीस गेंदों पर ताबड़तोड़ उनसठ रन की पारी खेली, जिसमें दो चौका और चार छक्का शामिल था। अंतिम ओवर में कृष्णप्पा गौतम भी पवेलियन लौट गए। गौतम को मथीसा पथिराना ने अजिंक्य रहाणे के हाथों कैच आउट कराकर पवेलियन भेजा और इस तरह से लखनऊ ने उन्नीस पॉइंट दो ओवर में एक सौ पच्चीस रन सात विकेट के नुकसान पर बना लिए थे और उसी वक्त बारिश शुरू हो गई और इस मैच को रद्द कर दिया गया। दोनों ही टीम को एक एक पॉइंट पॉइंट टेबल में मिला है।